अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं seasonal cooking with Nosheen Ashar और आज मैं आपके साथ beef keema cutlet की रेसिपी शेयर करूंगी। ये कटलेट बाहर से क्रंची और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। मैं आपको एक कटलेट तोड़ के दिखाती हूँ। देखें, बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बने हैं। आइए beef keema cutlet की रेसिपी शुरू करते हैं। Beef keema cutlet बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में लेंगे 1.5 खाने का चम्मच साबुत ज़ीरा और 1.5 खाने का चम्मच ही साबुत खुश्क धनिया और इनको हम खुशबू आने तक रोस्ट करेंगे। खुशबू आने लगे तो हम इसको ग्राइंडर के अंदर ग्राइंड कर लेंगे, लेकिन थोड़ा मोटा ग्राइंड करेंगे। और दूसरी तरफ हमने एक कोयला जलने के लिए रख दिया है। आधा किलो हम बीफ का कीमा लेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे ग्राइंड किया हुआ ज़ीरा और धनिया। 2 अदद प्याज लेंगे और इनको हमने चॉप कर लिया है, बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाएंगे, चॉप करेंगे प्याज को। सब्ज़ मिर्चें ली 5 अदद और इनको भी चॉप कर लिया। लहसुन और अदरक को भी चॉप कर लिया 2 खाने के चम्मच। सब्ज़ धनिया आप अपनी मर्जी के मुताबिक इसमें डाल सकते हैं। नमक डालेंगे इसमें हस्बे ज़रूरत। सुर्ख मिर्च पाउडर खाने का 1 चम्मच, हल्दी आधा चाय का चम्मच, सुर्ख मिर्च कुटी हुई चाय का 1 चम्मच, गरम मसाला पाउडर खाने का 1 चम्मच, 1 अदद अंडा तोड़ के इसमें हम डाल देंगे। और अब हम कीमे को तमाम मसालों के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब कीमे को साइड पे करके दरमियान में थोड़ी सी जगह बनाएंगे और इसके अंदर हम एक छोटी कटोरी रखेंगे और इसके अंदर हम दहकता हुआ कोयला रखेंगे। कोयले के ऊपर हम आधा चाय का चम्मच ऑयल का डालेंगे और ऊपर से हम इसको कवर कर देंगे। और अब कीमे को हम 2 मिनट के लिए कोयले का धुआं देंगे। 2 मिनट के बाद हम कोयले वाली कटोरी इसमें से निकाल देंगे।
10 अदद हम ब्रेड के स्लाइसेस लेंगे। ये मैंने मीडियम साइज़ की ब्रेड इस्तेमाल की है। ब्रेड के स्लाइसेस को हम छोटे टुकड़ों में तोड़ के कीमे के अंदर मिक्स कर देंगे। अब आधा कप दूध का लेंगे और ब्रेड के ऊपर डाल देंगे। अब हम हाथों की मदद से ब्रेड को और कीमे को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा मिक्स करने में, क्योंकि हमने ब्रेड को बिल्कुल बारीक कर देना है। हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। और अगर आपको मिक्स करने के बाद कीमा का मिक्सचर थोड़ा सॉफ्ट लगे तो आप इसके अंदर 2 ब्रेड के स्लाइसेस और शामिल कर लें, और अगर थोड़ा हार्ड लगे तो थोड़ा सा दूध डाल लें। अब इसको हम कवर करेंगे और 3 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। 3 घंटे गुजर चुके हैं और फ्रिज में रखने से कीमा बहुत ही अच्छा सेट हो चुका है। अब हम अपने हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लेने के बाद हम थोड़ा सा कीमे का मिक्सचर लेंगे और कटलेट की शेप देंगे। जिस तरह से हम शामी कबाब की टिक्की बनाते हैं सेम इसी तरह से। साइज़ आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बना सकते हैं, बड़ा या छोटा। अब एक फ्राई पैन में हम ऑयल गरम कर लेंगे और टिक्की को ऑयल में डाल देंगे। ऑयल को हम मुकम्मल तौर पे गरम कर लेंगे अच्छे से, और जब हम इसके अंदर कटलेट डाल देंगे तो फिर हम इसके नीचे आंच को मीडियम टू लो पे कर देंगे। जब कटलेट की शेप सेट हो जाए तो फिर हम इसकी साइड चेंज करेंगे। अब हमने पेशेंस के साथ इसको मीडियम टू लो हीट पे फ्राई करना है। बहुत तेज़ आंच पे इसको हम फ्राई नहीं करेंगे। फ्राई करते हुए हम इसकी साइड्स जो हैं वो चेंज करते रहेंगे ताकि दोनों साइडों से एक जैसा कलर आ जाए। कटलेट्स फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी के जो कीमा है उससे कटलेट बना के तो फ्राई कर लेंगे।
बीफ कीमे के कटलेट्स बनकर तैयार हैं। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।